दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूं एक कमाल की लेटेस्ट Thai horror movie जिसके अंदर हम काली शक्तियों के गलत इस्तेमाल को देखने वाले हैं और मूवी का नाम है hoon payon. ये मूवी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और डरावनी है और माई ड्रामा लिस्ट ने इसे 7.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग्स दी है। ये कहानी है एक लड़के की जो अपने भाई को ढूंढने के चक्कर में फंस जाएगा धर्म और काली शक्तियों के जंजाल में। तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। चैनल पे नए हो तो मेरे इस चैनल को और मेरे सेकंड चैनल को जिसपे सेम वीडियो इंग्लिश में मौजूद है तुरंत सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि अब हम देखने जा रहे हैं hoon payon मूवी की एक डरावनी कहानी। तो ये कहानी शुरू होती है डॉन सिंह आइलैंड को दिखाते हुए, जहाँ के लोग फोपुर नाम के एक देवता की पूजा करते हैं। पूरे थाईलैंड से लोग उस आइलैंड पे आते हैं क्योंकि फोपुर देवता का पानी लोगों की मुश्किलें दूर कर देता है। पर एक दिन एक आदमी नशे की हालत में एक पूजा में आता है और फोपुर का मजाक उड़ाने लगता है। उस आदमी को गांव वाले सेक्रेड साइट से भगा देते हैं, पर उस रात को उस आदमी को मिलती है उसके किए की सजा। वो नदी के किनारे फिशिंग कर रहा था कि तभी उसे दिखाई देती है एक एंटिटी, जिससे डर कर वो भागता है, पर उसका पैर फंस जाता है लकड़ी के अंदर और वो एंटिटी उस आदमी पे हावी हो जाती है। मछली का कांटा उस आदमी की आंख और मुंह के अंदर फंस जाता है और वो शक्ति उसे पानी में खींच के ले जाती है। अब इसके बाद हमें पता चलता है hoon payon के बारे में। असल में दोस्तों, उस आइलैंड पे जो लोग मर जाते हैं उनके लिए सीमेंट के पुतले बनवाए जाते हैं और उन पुतलों को ही hoon payon कहते हैं। खैर, अगले दिन हम लोग देखते हैं ताए नाम के एक मेंटली चैलेंज्ड लड़के को और उसकी दोस्त मीना को, पर ताए मीना को पसंद करता था। थोड़ी देर बाद आइलैंड पे आता है थाम नाम का एक लड़का जो मीना की काम में थोड़ी मदद करता है और थाम आइलैंड पे अपने भाई ती से मिलने के लिए आया था। थाम का भाई बहुत पहले आइलैंड पे आके मंक बन गया था, पर अब थाम अपने भाई को बताने के लिए आया है कि उन दोनों के मम्मी पापा गुजर गए हैं। थाम को अब ताई आइलैंड के मंदिर तक ले जाता है और उस आइलैंड पे हर जगह hoon payon मौजूद थे। खैर, मंदिर पे पहुंचने के बाद थाम मिलता है मंदिर के सबसे बड़े मंक लुंगना से। लुंगना थाम को बताता है कि उसका भाई सालों से गायब है और उसने चार साल पहले मंदिर के एबेट को मार डाला था। इस बात पे थाम को बिल्कुल भी यकीन नहीं होता क्योंकि उसका भाई कोई किलर नहीं था और वो फैसला करता है कि वो कुछ दिन आइलैंड पर ही रुककर अपने भाई को ढूंढने की कोशिश करेगा। लुंगना थाम को आइलैंड पे वेलकम करता है और फिर ताई उसे ले जाता है उसके भाई के कमरे की तरफ, पर बीच में वो लोग मिलते हैं ब्रीज नाम के एक इमेच्योर मंक से, जिससे ताई एक स्केटबोर्ड के लिए बहस करने लगता है। उसी जगह थोड़ी देर बाद एक दूसरा मंक आता है जिसका नाम है क्ला, और थाम आगे एक और मंक से भी मिलता है जिसका नाम है उल। और दोस्तों, आप ये सारे मंकों के नाम याद रखना। उल थाम को रात के नौ बजे के बाद घर से निकलने के लिए मना करता है क्योंकि रात का टाइम भूतों का होता है, पर इस बात से थाम को हंसी आ जाती है और हमें समझ आता है कि थाम ज़्यादा रिलीजियस आदमी नहीं है। थाम अब अपने भाई ती के घर में सेटल होता है और थोड़ी देर बाद वो जंगल में घूमने जाता है और मिलता है लुंग ना से, जो अब थाम को hoon payon की परंपरा समझाता है कि कैसे लोगों के hoon payon उन लोगों की आत्माओं को अगले जन्म में इंसान बनने में मदद करती है। थाम वहां पे जस नाम के एक आदमी से भी मिलता है जो hoon payon को बनाने का इंचार्ज था और ये रिलीजन सदियों से उस आइलैंड पे मौजूद था। अब उस रात को थाम को आता है एक डरावना सपना जिसमें उसे जंगल में अपना भाई ती दिखाई देता है। वो उसका पीछा करता है पर पहुंच जाता है दो hoon payon के पास और वो hoon payon अपने आप हिल रहे थे। थाम डरने लगता है और अचानक ही hoon payon जिंदा होके थाम को बुरी तरीके से डराकर जगा देता है। खैर नेक्स्ट डे हम लोग मिलते हैं मंक थर्ड से, जो मंदिर में लोगों को उनकी परेशानियों का इलाज बताने का काम करता है। और थर्ड के पास से गुजरने के बाद थाम पहुंचता है ताई के पास, जहाँ पे वो दोनों नाश्ता करते हैं। यहाँ पे थाम ताई को पहली बार बैंकॉक की एक स्पेशल डिश बनाकर खिलाता है जो ताई को बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और वो दोनों दोस्त बन जाते हैं। पर तभी वहाँ पे आता है कुन नाम का एक मंक अपने एक साथी जाय के साथ। कुन और उसका साथी ताई को चिढ़ाने लगते हैं और सारा खाना मिक्स कर कर उसे ज़बरदस्ती खिलाने लगते हैं, जिससे थाम को आ जाता है गुस्सा और वो कुन से लड़ाई करने लगता है। कुन लड़ाई में थाम के भाई को किलर किलर बोलने लगता है, जिससे थाम को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। पर तभी वहां आता है एक सीनियर मंक जो लड़ाई को रोकवाकर कुन और जाय को वापस काम पे भेज देता है और थाम को समझाता है कि उसे वापस घर चले जाना चाहिए क्योंकि मंक्स को उसकी यहाँ पे मौजूदगी अच्छी नहीं लगती। और वहीं दूसरी तरफ मीना अपने भाई ब्रीज के लिए खाना लेके आती है, जब कुन उसे रोक लेता है और उसे बात करने लगता है। हमें पता चलता है कि मीना की माँ बीमार है और इसलिए आज कुन एक गुड लक वाला छोटा सा hoon payon मीना को बनाकर देता है, जिससे प्रे करने पे मीना की माँ ठीक हो जाएगी। मीना अब जाके अपने भाई ब्रीज को खाना पहुंचा देती है, पर ब्रीज उसे समझाता है कि उसे कुन से दूर रहना चाहिए क्योंकि वो एक शरारती मंक है। इसके बाद मीना जब घर लौट रही थी तो वो टकरा जाती है थाम और ताई से। यहाँ पे मीना थाम को पसंद करने लगती है, पर ताई मीना और थाम को अलग-अलग कर देता है और हमें पता चलता है कि ताई को ऐसा लगता है कि मीना उसकी गर्लफ्रेंड है। ताई अब थाम से थोड़ा किलस जाता है और वो मीना को वहां से साइकिल पे बिठाकर ले जाता है। मीना भी बेचारी मेंटली चैलेंज ताई को कुछ भी नहीं बोलती और मीना को घर छोड़ने के बाद ताई अभी भी थोड़ा जल रहा था, पर मीना उसे समझाती है कि डरो मत, मैं सिर्फ तुम्हें ही पसंद करती हूँ। अब उस रात को मीना की माँ को मीना के कमरे से कुछ आवाज़ें आने लगती है और जब वो जाकर चेक करती है तो दोस्तों मीना अब हो गई थी पोजेस्ड। मीना को अब ले जाते हैं मंदिर में, जहाँ पे सारे मंक्स आते हैं और मीना का एक्सॉर्सिज्म शुरू करते हैं।
लुंगना मीना के ऊपर होली वाटर डालता है, जिससे मीना को दर्द होता है और सारे मंक्स प्रेयर वगैरह करने लगते हैं। मीना एग्जॉर्सिज्म में बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाती है और अचानक ही उसे काले खून की उल्टी हो जाती है। ये सब थाम से देखा नहीं जाता और वो लुंगना को रोक देता है एग्जॉर्सिज्म के बीच में ही और बोलता है कि मीना को डॉक्टर चाहिए ना कि एग्जॉर्सिज्म। पर तभी मीना खड़ी होती है और सारी चीज़ों को फैलाने लगती है। मीना की माँ उसे संभालती है और लुंगना बोलता है कि ये सब मीना के साथ इसलिए हुआ क्योंकि वो भगवान पे विश्वास नहीं करती और अब क्योंकि एग्जॉर्सिज्म अधूरा रह गया था तो मीना को वापस घर ले जाना पड़ता है। अब अगले दिन थाम सबको बोलता है कि फोपुर भगवान कुछ भी करने नहीं वाला क्योंकि मीना को डॉक्टर की जरूरत है। पर जब ब्रीज, उल, क्ला और थाम मीना के घर पे जाते हैं तो उसकी माँ बुरी तरीके से डरी हुई थी क्योंकि मीना अपने बंद कमरे के अंदर से ही डिमोनिक तरीके से चिल्ला रही थी। थाम अब कमरे का ताला तोड़कर अंदर जाता है और वहां पे मीना एक कोने में अपना सर बार बार दीवार में मार रही थी। मीना अचानक ही थाम को डरा देती है, पर फिर थाम मीना को कस के पकड़कर उसे रोकने की कोशिश करता है, पर इस सीन में एंड में मीना हंसते हुए घर से ही भाग जाती है। सब लोग अब मीना के पीछे भागते हैं, पर अब मीना जंगलों में खो जाती है और किसी को भी नहीं मिलती। मीना क्रॉल कर कर पहुंच जाती है एक पुराने मंदिर पे जहां पे वो फोपुर से प्रार्थना करने लगती है। पर दोस्तों क्यों, यह हमें बिल्कुल एंड में पता चलेगा। अब रात में सारे मंक्स थाम और ताई के साथ मिलके फोपुर की मूर्ति के सामने खड़े थे, जहां पे थाम सबको बोलता है कि अब तो तुम्हें यकीन हो गया कि ये मूर्ति बेकार है, जिसके बाद थाम गुस्से में फोपुर की मूर्ति का हाथ तोड़ देता है। थाम इसके बाद ब्रीज को डंडा देता है और वो भी अपनी बहन को लेके दुखी था, पर उसके साथी दोस्त ब्रीज को मूर्ति तोड़ने नहीं देते। अब तभी वहां पे आ जाता है hoon payon को बनाने वाला जैस, जो थाम को रोककर बोलता है कि तुमने जो किया उसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी और इसलिए बेहतर होगा तुम अभी के अभी यहां से भाग जाओ। पर तभी थाम को एक ईविल एंटिटी पोजेस कर लेती है और थाम पागल होके अपना ही हाथ एक पत्थर से तोड़ने लगता है। थाम को रोकने के लिए जैस कुछ मंत्र पढ़ता है और वो उसे एक लॉकेट पहना देता है, जिससे वो एंटिटी थाम के शरीर से निकल जाती है। थाम को अब जब होश आता है तो अब उसे अच्छे से यकीन हो गया था कि इस आइलैंड पे कुछ ना कुछ तो सुपर नेचुरल हो रहा है, पर वो भगवान है ये थाम को अभी भी यकीन नहीं था। अब अगले दिन ब्रीज अपनी बहन को हर जगह ढूंढता है जेस के साथ, और वो लोग पहुंचते हैं एक नदी के पास बनी हुई कुटिया में। और दोस्तों नदी में वहां पर पड़ी हुई थी मीना की लाश, जिससे ब्रीज के होश उड़ जाते हैं।
जैस इसके बाद मीना का भी hoon payon बना देता है और सब लोग मीना की मौत का दुख मनाते हैं, उसकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करते हैं। पर इस सब के बाद ताई को मीना के सामान में मिलता है वो छोटा सा hoon payon, जिसे देखकर जेस चौंक जाता है। जेस तुरंत जाकर उस hoon payon को नदी में फेंक देता है, क्योंकि वो hoon payon काले जादू से बनाया गया था और इसका मतलब मीना की मौत के पीछे कुन का हाथ हो सकता है। सारे लोग अब गुस्से में कुन के घर पहुंचते हैं, पर कुन घर पे था ही नहीं। अब आगे दिखाते हैं मंक थर्ड को, जो लुंगना की तिजोरी से पैसे चुरा रहा था। ये बात लुंगना को पता चल जाती है और उन दोनों में लड़ाई हो जाती है, पर ये सब कुछ ताई भी देख लेता है और उसे पता चल जाता है कि थर्ड एक लालची मंक है। वहीं दूसरी तरफ थाम को जंगल में घूमते वक्त आती है एक बहुत गंदी बदबू और उसे एक पेड़ के पास गड़ी हुई मिलती है एक लाश। उस लाश को जब सारे मंक लोग आकर इंस्पेक्ट वगैरह करते हैं तो पता चलता है कि वो लाश तो मंक कुन की है। और इतना ही नहीं, लाश के हाथ में था मीना का ब्रेसलेट। गांव का चीफ अब वहां पर डिक्लेयर कर देता है कि कुन ने ही मीना को मारा होगा, पर आखिर कुन को किसने मारा यह हमें समझ नहीं आता। खैर उस रात को मंक थर्ड फिर से चोरी करके भाग रहा था, पर उसका पीछा कोई और चीज भी कर रही थी और वो जो भी चीज थी थर्ड को मार डालती है, क्योंकि अगले दिन उसकी लाश पेड़ पे लटकी हुई मिलती है। गांव के चीफ के हिसाब से ये खुदकुशी का केस था, पर थाम बोलता है कि थर्ड के मोटापे को देखकर लग नहीं रहा कि वो पेड़ पे चढ़ भी पाएगा, मतलब दाल में कुछ तो काला है। इस बात को इन्वेस्टिगेट करने के लिए थाम आसपास के जंगल में घूमता है और उसे मिलता है एक बंद गुफा का दरवाजा। अब इससे पहले थाम दरवाजे का ताला तोड़ पाता, वहां पे आ जाते हैं लुंगना और सीनियर मंक और दोनों ही थाम को वहां से भगा देते हैं ये कह के कि ये जगह बहुत ज्यादा पवित्र है जहां पे सबका आना मना है। थाम अब वहां से भाग जाता है, पर भागने के बाद वो जाता है जेस से मिलने के लिए। जेस के घर में हर जगह अधूरे hoon payon मौजूद थे, पर एक कोने में से थाम को कुछ आवाजें आती है और जब वो जाकर चेक करता है तो उसे मिलता है अपने भाई ती का hoon payon. अब तभी वहां पे आ जाता है जेस और जब थाम अपने भाई के hoon payon के बारे में उससे पूछता है तो जेस बताता है कि hoon payon जब तक कंप्लीट नहीं हो सकता जब तक लाश की एक हड्डी hoon payon की छाती के अंदर ना रखी जाए, और क्योंकि थाम का भाई चार साल से गायब है इसलिए उसका hoon payon अभी तक अधूरा है। खैर अब उस रात को थाम सोने ही जा रहा था कि बाहर से कुछ आवाजें आती है। वो आवाजों के पीछे जंगल में चले जाता है जहाँ पे बहुत सारे hoon payon मौजूद थे और थाम को लग रहा था कि उसके पीछे भी एक hoon payon चल रहा है।
वहीं दूसरी तरफ उल, क्ला और ब्रीज साथ में थे कि तभी उनके पैरों के पास एक एक करके गोल बॉल्स आने लगती है। वो तीनों डर जाते हैं कि तभी दर्जनों बॉल्स अंधेरे से निकलकर उनकी तरफ बढ़ती है और वो तीनों डर के मारे छुप जाते हैं। मोमबत्ती को जलाकर वो लोग थोड़ी रोशनी करते हैं, पर मोमबत्ती भी अपने आप बुझ जाती है और वही जंगलों में अब थाम पे हमला कर देता है एक hoon payon जो जिंदा हो गया था। सेम टू सेम चीज तीनों मंक्स के साथ भी होने लगती है और उन्हें भी एक hoon payon आके बुरी तरीके से डरा देता है। थाम अब जंगलों में बचकर भाग रहा था और वो पहुंच जाता है डरकर जेस के पास। जेस के साथ भी कुछ डिमोनिक चीजें हो रही थी और वो समझ गया था कि गांव में कुछ तो अजीब हो रहा है और वो दोनों जेस के घर पे जल्दी ही ताई से भी मिलते हैं जो वहां पर छुपने के लिए आ गया था पर वो डरा हुआ नहीं था। अब थाम, जेस और ताई को शक था कि जो hoon payon उन्हें जंगल में अभी-अभी दिखा वो मंक कुन का था और ये शक यकीन में बदल जाता है जब वो लोग कुन की कब्र को खोलते हैं और कुन की लाश उन्हें नहीं मिलती। अब दोस्तों, लाश अपने आप गायब तो हो नहीं सकती, तो जरूर कोई और है गांव में जो काला जादू कर रहा है, पर आखिर कौन? यहाँ पे सब लोग अब बैठक बिठालते हैं और थाम को शक था कि सीनियर मंक के साथ कुछ गड़बड़ है, क्योंकि वो मंक हमेशा थाम को गांव से भागने के लिए बोलता रहता था और शायद वो कुछ तो थाम के भाई के बारे में छुपा रहा था। अब अगले दिन थाम जाकर सीनियर मंक के घर में छानाबीनी करने लगता है और उसे मिलती है सीनियर मंक और उसके भाई की एक फोटो। थाम का साथ बाकी मंक्स और जेस और ताई भी दे रहे थे और इस छानाबीनी में ब्रीज को मिलती है एक काले जादू की किताब। अब तभी ब्रीज को आने लगती है बेड के नीचे से कुछ आवाजें और जब वो नीचे झुककर देखता है तभी कुन का hoon payon उसकी गर्दन पकड़कर उसे बेड के नीचे खींचने लगता है। ब्रीज चिल्लाता है और उसकी चीख सुन के क्ला और ताई वहां पर आकर उसे बचाते हैं। वो तीनों अब उस किताब को लेकर भागते हैं, पर बदकिस्मती से वो किताब उनसे जंगल में ही गिर जाती है। भागते भागते तीनों लोग नदी में कूद जाते हैं, पर वहां पर भी hoon payon ने उनका पीछा किया था, क्योंकि वो अचानक ही ताई को पकड़कर नदी के अंदर ले जाता है। डर के मारे अब क्ला और ब्रीज वहां से भाग जाते हैं और उल और थाम के पास पहुंचते हैं। उल और थाम दोनों को ही संभालते हैं, पर अब सभी लोगों को लग रहा था कि ताई मारा गया, पर थोड़ी ही देर बाद ताई वापिस झाड़ियों से निकलकर आ जाता है, जो किसी तरह जिंदा बच गया था। सब लोग ताई को देखकर खुश तो थे, पर किसी को समझ नहीं आता कि hoon payon ताई को जिंदा क्यों छोड़ेगा और वहीं जंगल में उस किताब को अब कोई और उठा लेता है। अब उस रात को हम लोग देखते हैं कुन के दोस्त जाय को, पर उसे किसी बात से डर लग रहा था जैसे उसने कुछ बहुत बुरा देख लिया हो। पर तभी कोई अनजान इंसान उसे आकर पकड़ लेता है और इस बात को आप लोग याद रखना। और अगले दिन थाम देखता है कि चीफ दोबारा गांव में आया है और थाम समझ जाता है कि फिर से कोई गड़बड़ है। थाम और ताई अब और ज़्यादा छानाबीनी करने के लिए जाते हैं उसी पवित्र जगह पे जहाँ पे सीनियर मंक और लुंगना ने उसे जाने से मना करा था। पर एक बार फिर से इससे पहले वो गुफा का दरवाज़ा खोल पाता, इस बार गांव का चीफ ऑफिसर वहां पे आ जाता है और वो बिना सोचे समझे थाम और ताई पे गोली चलाने लगता है। थाम और ताई चीफ से बच के भागते हैं और अब ये साफ था कि ये सीनियर मंक और चीफ वगैरह किसी बड़ी खिचड़ी को पका रहे हैं। उस लड़ाई में थाम बेहोश हो जाता है और ताई वहां से भाग जाता है और वो पहुंचता है उल, क्ला और ब्रीज के पास। और इस सीन को भी आप लोग याद रखना। ताई सब लोगों को बताता है जो अभी अभी हुआ और दूसरी तरफ थाम को जब होश आता है तो वो खुद को एक अजीब सी गुफा के अंदर बंधा हुआ पाता है और उसके ऊपर लिपटी हुई थी सीमेंट की पट्टियां। थाम को अब दिखाई देता है लुंगना और दोस्तों असल में वो भी बाकी बड़े लोगों के साथ किसी ईविल काम में मिला हुआ था। लुंगना बोलता है कि तुम्हें वक्त रहते घर लौट जाना चाहिए था, जिसके बाद लुंगना थाम को सीमेंट की पट्टियों से पूरी तरीके से ढक डालता है और उसे एक जिंदा hoon payon में बदल देता है। वहीं ताई के कहने पे सारे मंक्स और जेस आ जाते हैं गुफा के पास। गुफा का दरवाजा तोड़ के वो लोग अंदर जाते हैं और वहां उन्हें मिलता है थाम, जो पुतले में बदल चुका था। खैर थाम अभी भी जिंदा था और ये सब लोग तुरंत उसके शरीर पे से सीमेंट को उतार देते हैं और थाम लुंगना की सच्चाई सबको बताता है और असल में लुंगना भी वहीं पे मौजूद था पर वो अंधेरे में छुप गया था। अब सब लोग लुंगना के बारे में बातें कर ही रहे थे कि तभी उल्फ के ऊपर होने लगती है कुछ हलचल और ऊपर देखते ही उन लोगों पे हमला कर देता है कुन का डिमोनिक hoon payon, जिससे लुंगना छुपकर कंट्रोल कर रहा था। सब लोग अब कुन से बच के भागते हैं पर कुन उनका पीछा करता है और अब ये साफ था कि शुरुआत से ही जो कुछ भी डिमोनिक हो रहा है वो मंदिर के बड़े-बड़े पुजारी कर रहे थे थाम को भगाने के लिए, ताकि उनका कोई सच सामने ना आए। खैर अब hoon payon पकड़ लेता है ताई को और वो उसका गला घोटने लगता है, पर तभी वहां पे आता है सीनियर मंक जो कुन के hoon payon को बोलता है कि तुम्हें ये सारे बुरे काम बंद करने होंगे। पर जब कुन नहीं रुकता तो सीनियर मंक जैस को बोलता है कुन को उसका होली पेंडेंट पहनाने के लिए।
अब जैस जैसे ही अपना पेंडेंट कुन को पहनाता है, उसको होने लगता है दर्द। धीरे धीरे कुन बदल जाता है पत्थर में और फिर धूल में बदलकर गायब हो जाता है। सीनियर मंक अब सबको बचा लेता है और फिर वो बताता है असली कहानी जो उसे खुद भी नहीं पता थी। मतलब दोस्तों, सीनियर मंक बेकसूर है और उसी ने वो किताब जंगल में से उठाई थी जिसके अंदर एक जगह लिखी हुई थी लुंगना की सच्चाई। दोस्तों, असल में पास्ट में लुंगना और थर्ड ने एक डेमोनिक रिचुअल किया था कुछ खास शक्तियां पाने के लिए, और उस रिचुअल में उन्होंने एक लड़की के साथ इंटीमेट होकर उसकी बलि चढ़ाई थी। उन्होंने फिर उस लड़की का hoon payon बना दिया था, पर गांव के चीफ को ये बात पता चल गई थी। पर चीफ ने आइलैंड की इज्जत बचाने के लिए उन दोनों लोगों को मंक में बदल दिया था ताकि वो लोग अपनी सच्चाई को धर्म के नाम पे छुपा सके, और इस सबसे चीफ को भी फायदा हुआ था। अब ये सारा सच सामने आने के बाद सीनियर मंक लुंगना को अंधेरे से बाहर आने के लिए बोलता है और बोलता है कि तुम काली शक्तियों के इस्तेमाल से हमारे धन को बर्बाद नहीं कर सकते। पर तभी लुंगना पढ़ने लगता है कुछ डेमोनिक मंत्र जिससे आसपास रखे हुए सारे hoon payon हो जाते हैं जिंदा। एक डेमोनिक hoon payon थाम को भी पकड़ लेता है, पर दोस्तों जो hoon payon थाम को पकड़ता है वो उसके भाई ती का ही hoon payon था, जो उस गुफा के अंदर कैसे आया यह हमें जल्दी ही पता चलेगा। अब यहाँ पे सब लोगों को बचाने के लिए आगे बढ़ता है ताए, जो जाता है और लुंगना को बार बार मारता है जब तक वो बेहोश नहीं हो जाता। लुंगना के बेहोश होने के बाद भी थाम के भाई का hoon payon अभी भी जिंदा था, और अब हमें पता चलता है कि पास्ट में थाम के भाई ती ने लुंगना को मंदिर के एबेट को मारते हुए देख लिया था, क्योंकि उसे भी सच पता चल गया था। यहाँ पे हम लोग समझ जाते हैं कि फिर उसके बाद लुंगना ने थाम के भाई ती को मारकर उसे भी जिंदा hoon payon में बदल दिया होगा। और अब सीनियर मंक भी मंक ती से माफी मांगता है क्योंकि वो उसे बचा नहीं पाया था, क्योंकि उसे पता ही नहीं था कि उसकी नाक के नीचे क्या डिमोनिक चीजें हो रही है। पर अब फाइनली मंक ती को शांति मिल जाती है और वो अपने भाई को गुड बाय बोल के गायब हो जाता है। जैस अब गुफा में रखे हुए ती के hoon payon को तोड़ता है जिसके अंदर ही उसकी लाश मौजूद थी, और अब ती का प्रॉपर तरीके से अंतिम संस्कार करके उसे प्रॉपर तरीके से hoon payon में बदल दिया जाता है। अब जब थाम के भाई को इंसाफ मिल गया था तो वो भी घर जा सकता था, पर वो अपने साथ ले जाता है ताई को क्योंकि उसका ख्याल रखने के लिए आइलैंड पे कोई नहीं था। पर कहानी अभी बाकी थी क्योंकि उस शाम को ताई और थाम के जाने के बाद सब लोगों को मिलता है मंक जाय, जो ताई के घर के अंदर बंद था, और अब हमें पता चलता है कि आखिर हुआ क्या था।
दोस्तों, उस रात को जब जाय को किसी ने पकड़ लिया था तो उससे पहले जाय ने लुंगना को कुन के शरीर का hoon payon बनाते हुए देख लिया था और इसलिए वो बहुत ज्यादा डरा हुआ था। पर जाय को लुंगना ने नहीं पकड़ा था, ताई ने पकड़ा था, क्योंकि ताई को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो लुंगना की सिचुएशन को कैसे हैंडल करे, क्योंकि असल में वो पूरी तरीके से पागल था। खैर, अब जाय पॉइंट करता है एक टेबल पे जहां पर रखी हुई थी बहुत सारी छोटी छोटी hoon payon. दोस्तों, अब हमें यहाँ पे पता चलता है कि मूवी की शुरुआत में कुन ने तो मीना को एक गुड लक चार्म ही दिया था, पर ताई ने वो चार्म एक डिमोनिक चार्म से बदल दिया था ताकि मीना उसके वश में आ जाए। यही वजह थी कि मीना पोजेस हो गई थी, क्योंकि ताई को मीना और थाम से जलन होने लगी थी। इसके बाद ताई को जब पता चला था कि मंक थर्ड एक चोर है, तो इसलिए ही मंक थर्ड को उसने ही मार डाला था पेड़ पे लटकाकर। इतना ही नहीं, जंगल वाली लड़ाई में थाम के बेहोश होने के बाद ताई ने चीफ को भी मार डाला था। और तो और ताई ने पोजेस मीना को अपने वश में तो कर लिया था, पर यह सब कुछ कुन को पता चल गया था। कुन ने मीना को बचाने की कोशिश करी थी, पर मीना उस टाइम पानी में गिर गई थी, जिसके बाद ताई ने कुन को भी मार डाला था। मतलब दोस्तों, मीना भगवान से इसलिए ही प्रे कर रही थी क्योंकि वो ताई से बचकर भागना चाहती थी। अब भले ही इस मूवी में लुंगना ने ईविल शक्तियों से सबको मारने की कोशिश करी हो, पर जिस इंसान ने सबको सच में मारा था वो था ताई। और अब ताई जा रहा था थाम के साथ बैंकॉक, और इसी के साथ ये मूवी खत्म हो जाती है। तो ये थी एक्सप्लेनेशन hoon payon मूवी की, और मुझे आशा है कि आप सभी को ये मूवी समझ आ गई होगी और मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ये मूवी देखनी है तो मेरा Telegram channel ज्वाइन करना होगा। मेरे Facebook page का लिंक और बाकी social media link description box में मौजूद है, तो अगर आप लोग मेरे से जुड़ना चाहते हो तो आप लोग मेरे को वहाँ पे फॉलो जरूर कर सकते हो। वीडियो पसंद आए हो तो मेरे इस चैनल को और मेरे सेकंड चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इन्हीं चीज़ से मेरे को हेल्प मिलती है। और अब मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.